नमस्कार, फिर paisa bolta hai में आपका स्वागत है। मैं Anand Srinivasan. आज मार्केट गिरी और भारी गिरावट थी। जब सुबह मैं देख रहा था 150 पॉइंट नीचे आया। बैंक निफ्टी तो 70 पॉइंट ऊपर था। जब मैं बोलने के लिए तैयार हो रहा था, मार्केट स्लाइटली रिकवर होके 120 पॉइंट नीचे है। बैंक निफ्टी 120 पॉइंट ऊपर है। ये कोशिश कर रहे हैं कि डोमेस्टिक MUTUAL FUND और रिटेल इन्वेस्टर्स की बैंक निफ्टी को ऊपर रखकर मार्केट की फॉल को स्टेम किया जाए, लेकिन हमको डायरेक्शन के लिए साढ़े दो बजे मिलेगा, जब तक ये पता लगेगा कि यूरोप में क्या हो रहा है। लेकिन अभी तक का न्यूज़ ये है कि एफ आई आई निरंतर बेच रहे हैं और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स खरीदारी कर रहे हैं। सोने के दाम में इजाफा हुआ, इसीलिए इजाफा हुआ कि कल फ्राइडे इंटरनेशनल मार्केट्स ओपन थी, तो डॉलर ओपन था, तो ट्रेड में रुपया का दाम नीचे आया। एक समय चौरासी रुपया पचास पैसा के ऊपर चला गया, एटी फोर फिफ्टी, आखिर अंत में एटी फोर फोर्टी एट में था। सो ये लाजमी था कि आज मार्केट गिरेगी, क्योंकि अमेरिकन मार्केट में भारी गिरावट थी। जो ट्रंप ट्रेड है उसमें से जो गेन्स आए हैं उसमें लगभग पचास परसेंट एक ही दिन में चला गया। तो लाजमी था कि भारत की मार्केट में गिरावट आएगा और गिरावट आई। प्राइमरली ये क्या हुआ कि आईटी स्टॉक्स को बेहद मारा गया, तो लगभग चार परसेंट डाउन थी आईटी इंडेक्स। और जो पांच बड़े कंपनी हैं टीसीएस, इन्फोसिस, विप्रो, टेक महिंद्रा और एचसीएल, इन सारों में चार परसेंट की करेक्शन देखने मिली। अभी भी हमें कंसिडरेशन के रेंज में आसपास नहीं है, हम इसको कंसिडर नहीं कर सकते हैं। आप आराम से वेट कीजिए, आपको समय आएगा, जब मौका पालेगा तो हम हमको बताएंगे कि कब आईटी स्टॉक्स को आप कंसिडर कर सकते हो। हम आज आईटी स्टॉक्स कंसिडर नहीं कर सकते हैं। और जो मार्केट में गिरावट है वो आईटी के कारण ही गिरावट आ रही है। लेकिन मैं आज आपको स्टार्टअप कंपनीज जिन्होंने पब्लिक गई उनके बारे में कुछ बात करना चाहता था। Zepto नाम का एक कंपनी है, भद्रास में बहुत पॉपुलर है, इंडिया भर पॉपुलर है, लोग उसे इंस्टेंट डिलीवरी के लिए यूज़ कर रहे हैं। न्यूज़ आया है कि हर महीने दो सौ पचास करोड़ का लॉस हो रहा है। सो ये एक सीधा बात है कि Zepto ने दो सौ पचास करोड़ पर मंथ लॉस कर रही है। अभी उन पर दो हज़ार पाँच सौ करोड़ का पैसा लगाया है एक रिपोर्ट बोल रही है। तो 250 करोड़ अभी तक लॉस किया है। महीने का लॉस सिर्फ 40 या 50 करोड़ हो रहा है। पाँच महीने में 250 करोड़ की लॉस है। जो कैमरामैन है मेरे सामने, उन्होंने बोला है कि जो भी सामग्री उनको चाहिए या चीज़ चाहिए, क्योंकि वेजिटेबल्स हो, फ्रूट्स हो, कोई ग्रॉसरी हो, तो वो Zepto से ऑर्डर प्लेस करते हैं और जो किराना स्टोर है उससे सस्ता उनको मिल रहा है, क्योंकि वो मार्केट शेयर को पकड़ने के लिए उसे सस्ता बेच रहे हैं। सो एफ आई भारत की जो कंजम्पशन डिमांड है उसको मीट करने के लिए डिस्काउंट में बेच रहे हैं। कंपटीशन में ब्लिंकिट, स्विगी, इंस्टामार्ट भी है और तीनों एक दूसरे से कम्पीट करने के लिए लॉस में मटेरियल बेच रहे हैं। दूसरी मैं कहना चाहता हूँ, होनसा कंज्यूमर जो मामा ब्रांड को ओन करता है, एक बड़ी अभिनेत्री थी, एक स्टार लेडी थी, उन्होंने वो जो उनके स्टॉक को बेची थी, उसमें जब आईपीओ आया था एक साल के लिए ड्रेसिंग किया था फाइनेंसर्स को। लोग बोल रहे हैं वाह वाह क्या अच्छा कंपनी है, क्या फायदा दे रही है रिटर्न्स। तो ये मैं आपको बोल रहा था, सारे IT new age companies profit के बारे में ढीला हैं, एक दिन ना एक दिन। सो इस क्वार्टर में सच्चाई सामने आया, सेल्स नहीं हुआ, इन्वेंट्री लॉस सत्तर करोड़ लेना पड़ा, सेल्स ग्रोथ भी नहीं था और लॉस भी था। जो बोल रहे थे इंटरनेट के बाहर सेल्स होंगे, ऑफ द शेल्फ सेल्स, उसके बारे में रोसी प्रोजेक्शंस दी थी, उनको मीट नहीं कर पाए और एक बड़ा लॉस झटका लगा कंपनी को। मार्केट में रिटेल इन्वेस्टर से को उससे बड़ा झटका लगाया, एक ही दिन में 20% लोअर फ्रीज हो गया और जब फ्रीज खोलेगा फिर से नीचे आएगा। तो अगर आपने पैसा भी नहीं लगाया तो आप एक्टिव म्यूचुअल फंड्स में लगा होंगे और वो पैसा डूब रहा है। ये सब बड़े-बड़े कंपनी जो स्टार्टअप नॉन प्रॉफिटेबल्स हैं, उस पर जब मार्केट में आया तो सारे इन्वेस्टमेंट्स म्यूचुअल फंड्स ने की थी। ओला को वैसे ही हाइप किया गया, सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का शेयर को बढ़कर उसको 157 तक लेके गए। बोल रहे थे कि भावेश अग्रवाल अगला एलॉन मस्क है, लेकिन गाड़ी चला नहीं, गाड़ी में अनेक प्रॉब्लम था। कुणाल कामरा ने इनको एक्सपोज किया, भावेश अग्रवाल ने कुणाल कामरा को माँ बहन बोल दिया। ट्विटर में लड़ाई झगड़ा शुरू हो गई, मार्केट गिरना शुरू किया। अब आज सत्तर रुपया के नीचे ट्रेड हो रहा है, सिक्सटी एट रुपीज़ में।
ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। सच है कि प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं, सॉल्यूशंस नहीं हैं, रिप्लेसमेंट्स नहीं आ रही हैं। पेटीएम अभी भी खोज रहा है क्या बिजनेस करें, क्योंकि सारी बिजनेस उनकी थी जो फंड ट्रांसफ़र की, उनकी सारी चली गई। अगला न्यूज़ हमको मिल रहा है नाइका से। नाइका क्लेम कर रही है उनकी रिजल्ट्स बहुत अच्छी है, तेरह करोड़ के प्रॉफिट की है और इसमें उन्होंने कहा है कि ये अच्छा रिजल्ट है और स्टॉक को बढ़ा रहे हैं और ये फोर्टी फिफ्टी टाइम्स अर्निंग्स है। जो रिलायंस की कंपनी है उसकी बेटी टिरा नाम का एक कॉस्मेटिक्स ब्रांड अच्छी बिक रही है, तो क्यों नहीं उसको ले लें, क्यों आप इसको नाइका को ले रहे हैं तो रिलायंस आपको पच्चीस टाइम्स अर्निंग्स में मिल जाएगा। तो इसमें कोई अनेकों चीज़ नहीं है। आईटीसी का दाम भी लेस देन 25 टाइम्स अर्निंग्स है, आप इसको कंसिडर कर सकते हो। हर दिन तेरह करोड़ की बिजनेस के ऊपर वो बेच रहे हैं सोप और शैम्पूस, तो उसको क्यों ना कंसिडर किया जाए। तो वैसा ही हो रहा है सारे स्टार्टअप्स में। केरला कम्युनिस्ट के लिए फेम मशहूर है, लेकिन जो प्रॉब्लम है भारतीय बैंकिंग इंडस्ट्री में, उसका सोल्यूशन भी केरला में है। भारतीय बैंकिंग का प्रॉब्लम ये है, कोई डिपॉजिट नहीं डालने के लिए तैयार नहीं है। केरला में तो एनआरआई इकोनॉमी चल रहा है, तो सबसे ज़्यादा लोग भारत से जो मिडिल ईस्ट पे रहते हैं वो केरल से रहते हैं। तो जो तीन छोटे छोटे प्राइवेट सेक्टर बैंक जिनके बारे में जिक्र करता हूँ, वो सब उन्होंने सब उधर एक बड़ा एनआरआई फोकस शुरू कर दी। साउथ इंडियन बैंक ने अपने ब्रांचेस मिडिल ईस्ट में एक्सपेंड कर दी। तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक ने एक बड़ा सा ब्रांच खोल दिया है एनआरआईज के, गल्फ एनआरआईज के लिए कोचिन में। और साउथ इंडियन बैंक भी एनआरआई कस्टमर्स को टारगेट कर रही है और फेडरल बैंक भी टारगेट कर रही है, लेकिन फेडरल बैंक हीरा का सुई है, आप इसको कंसिडर नहीं कर सकते हो। टाटास में दो तीन न्यूज़ हैं। पहला, टाटा मोटर्स ने कहा है कि क्यू थ्री में उनका सेल्स बहुत अच्छा था, तो इसीलिए क्यू थ्री का रिजल्ट अच्छा होगा, H two better than H one. Tata ने पेगाट्रॉन नाम का एक कंपनी में मेजॉरिटी स्टेक खरीद ली, वो मद्रास में आईफोन असेंबल कर रहे हैं। लेबर और ऑफिस फैसिलिटी मैनेजमेंट टाटा करेगी टेक्नोलॉजी पेगाट्रॉन का। रतन टाटा साहब का आखिरी विजिट था असम, जहां उन्होंने कैंसर हॉस्पिटल्स खोली और एक सेमीकंडक्टर फैक्ट्री भी अनाउंस करने की घोषित की थी। अभी एन चंद्रशेखर साहब बोल रहे हैं कि उस फैक्ट्री से 48 मिलियन चिप्स हर साल वो तैयार करेंगे, उन्होंने ये घोषणा कर दी। सो टाटा की सेमीकंडक्टर बिजनेस बेहतर हो रही है। तो अगर आपको आज स्टॉक कंसिडर करना है तो डॉक्टर रेड्डी कंसिडर कर सकते हैं वन वन फाइव जीरो में, नैटको कंसिडर कर सकते हो और इंडसइंड बैंक थाउजेंड टू में ट्रेडर है, अगर ट्रिपल डिजिट में पहुंच गया तो आप उसको भी कंसिडर कर सकते हो। आज के लिए इतना ही। आपने इस पॉडकास्ट को सुना, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। इस वीडियो को अपने दोस्त और रिश्तेदार के पास भेजें और उनको देखने की आग्रह करें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।